सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम V J T I Mumbai इस कॉलेज के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, बराबर। मतलब Veermata Jijabai technological institute Matunga Mumbai, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर एक पिक्चर मैंने आपके रेफरेंस के लिए इंक्लूड किया है, ये टॉप व्यू से लिया हुआ है, ये फोटो है कॉलेज का। काफ़ी पुराना कॉलेज है, बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता होगा इस कॉलेज का नाम और इस कॉलेज के बारे में इन्फॉर्मेशन भी पता होगी, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको पता नहीं है, सिर्फ नाम सुना होगा लेकिन कॉलेज के बारे में ज़्यादा चीज़ें पता नहीं। तो सबके लिए वीडियो हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। तो कौन से कौन से आ, इस कॉलेज के बारे में अच्छे अच्छे फीचर्स है, क्या क्या कोर्सेज है, प्लेसमेंट क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, बराबर। तो सारी चीज़ें इस वीडियो में देखने वाले हैं इस कॉलेज के बारे में, ठीक है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और चैनल पर नए हो तो subscribe कर लेना, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, एक एक चीज़ देखेंगे स्टेप वाइज, ओके। तो इंस्टीट्यूट का नाम तो मैंने आपको बता दिया, eighteen eighty seven, can you imagine. ये सबसे पहली खास बात कॉलेज की, अठारह सौ सत्तासी कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट है। Three zero one two D T E code है इस कॉलेज का। ऑफिस का कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने आपके लिए लेके रखा है, आप ज़रूर कॉन्टैक्ट कर सकते हो ऑफिस को किसी चीज़ के लिए अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए। मुंबई इसका डी टी ई रीजन है और डिस्ट्रिक्ट आता है मुंबई सिटी, एच आर महाजनी मार्ग, माटुंगा, मुंबई एड्रेस है। ये पिन कोड है और ऑफिस का जो एड्रेस, ऑफिशियल वेबसाइट का एड्रेस होता है उसको आपको विजिट ज़रूर करना चाहिए, उससे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है किसी भी कॉलेज के बारे में। तो गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, ऑटोनॉमस है और नॉन माइनॉरिटी है। तो आगे बढ़ते हैं हम, इस कॉलेज का एक लोकेशन का ओवरव्यू बता दूँ मैं आपको। दादर का जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर ही कॉलेज है, एक किलोमीटर, और बस स्टैंड भी वहीं पर है। सांता क्रूज का जो एयरपोर्ट है वो ट्वेल्व किलोमीटर के आसपास दूर है यहाँ से। बीटेक डिग्री मिलती है आपको और मुंबई यूनिवर्सिटी को कॉलेज एफिलिएटेड है, ओके। तो हॉस्टल की अगर बात करते हैं तो इस कॉलेज में हॉस्टल अवेलेबल है, बॉयज़ गर्ल्स दोनों भी। बॉयज़ हॉस्टल का टोटल इंटेक है फाइव सेवेंटी थ्री और फर्स्ट ईयर के लिए वन फोर्टी फाइव सीट्स है। गर्ल्स हॉस्टल का टोटल इंटेक टू नाइन्टी फाइव और फर्स्ट ईयर के लिए एट्टी सीट्स है, ओके। तो आगे बढ़ते हैं, कौन से कौन से कोर्सेस अवेलेबल है इस कॉलेज में आपके लिए हम देखते हैं। तो बीटेक की अगर बात करते हैं तो आपके लिए यहाँ पर सिविल है, कंप्यूटर है, I T है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन है। इलेक्ट्रॉनिक्स, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स कोर्स है काफ़ी कम कॉलेजेस में अवेलेबल है, जो पुराने कॉलेजेस हैं वहीं पर सिर्फ दिखा है मुझे, काफ़ी एक दो कॉलेजेस में ही अभी तक मुझे ये कोर्स दिखा है, जितने भी हमने I think hundred से ऊपर कॉलेजेस के रिव्यू किए होंगे, ठीक है। तो मैकेनिकल है और ये वाला भी सैंडविच कोर्स आपको काफ़ी नहीं दिखता है यहाँ पर, यहाँ पर अवेलेबल है, जो कि पिछले साल ही इंक्लूड किया है इन्होंने। टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी है और हर एक कोर्स का इंटेक सिक्सटी है, ज़्यादा इंटेक है नहीं यहाँ पर। कंप्यूटर I T हर एक कोर्स का इंटेक सिर्फ। और एक बात मैं आपको बता दूँ, नाइनटीन एटी सिक्स से यहाँ पर कंप्यूटर इंजीनियरिंग कोर्स है, ये दूसरी खास बात इस कॉलेज की, बराबर। मतलब कंप्यूटर इंजीनियरिंग भी काफ़ी पुराना है यहाँ पर। ओके, तो आगे बढ़ते हैं हम, यहाँ पर प्लेसमेंट की बात करते हैं थोड़ी बहुत इस कॉलेज के बारे में। तो कॉलेज ने अपने वेबसाइट पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है प्लेसमेंट के बारे में, वो ही मैंने आपके सामने रखा है, ठीक है। तो बीस इक्कीस की बात करते हैं तो आ, क्योंकि उसके बाद का डेटा अवेलेबल नहीं है, तो बीस इक्कीस का ही लेटेस्ट डेटा है, तो मैं आपको बता रहा हूँ। माइक्रोसॉफ्ट में प्लेसमेंट हुआ है, पैकेज है forty two lakh per annum, इस कॉलेज से प्लेसमेंट हुआ है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में, तो ये हाईएस्ट पैकेज है उस साल का। कंपनीज this season, कौन सी कौन सी कंपनी आई थी मैं आपको बताता हूँ, बराबर। सी टी कंपनी नेम बताता हूँ, फिर सी टी सी कितने ऑफर्स मिले, बराबर, V J T I में वो भी देखेंगे। तो माइक्रोसॉफ्ट forty two lakhs package मिला सी टी सी और एक ऑफर मिला। Work India thirty five lakhs package के साथ एक offer. Rakuten Japanese yens fifty lakhs, मतलब I N R में होता है thirty five lakhs per annum, बराबर। मॉर्गन स्टैनली में ट्वेंटी फाइव फोर ऑफर्स मिले। Goldman twenty three lakhs per annum छः ऑफर्स। सैमसंग में सैमसंग में भी हुआ है, लेकिन यहाँ पर उन्होंने पैकेज नहीं बताया। S A P labs twenty lakhs छः ऑफर्स। तो आप पैकेजेस दे सकते हो ninety three nineteen lakhs, J P Morgan में फोर। और ये पैकेजेस के साथ साथ इन कंपनियों के नाम देख सकते हो आप, ये इंटरनेशनल है और बहुत बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। इनके नाम आप गूगल कर सकते हो, आपको पता चलेगा, यूट्यूब कर सकते हो ये क्या है चीज़ें। तो ये जो कंपनियां और ये इस पैकेज के साथ आती है ना, वो कहीं और मुझे अभी तक तो नहीं दिखा है। ये आई I T level का है सब कुछ। मुझे तो लगता है आई I T में भी इतना नहीं होगा ये, I think, correct me if I wrong, ठीक है। तो यहाँ पर डॉइश बैंक देख सकते हो, यहाँ पर नाइनटीन लाख पैकेज के साथ, तो आई I T से कम नहीं है, इतना मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। आई I T से कम नहीं है। सी ओ ए पी कॉलेज ले लो, V J T I ले लो, आई I T level के कॉलेज में मेरा ओपिनियन है, I think आप डिसएग्री कर सकते हो, लेकिन आपको क्या कहते हो, आप क्या कहते हो ये भी कमेंट में बताओ। मैं कहता हूँ C O A P, V J T I college I I T level के है, ऐसा बोलता हूँ। क्या आप एग्री करते हो? बराबर, क्योंकि देखिए प्लेसमेंट पुराने कॉलेज से प्लेसमेंट अच्छा है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, एजुकेशन अच्छा है, तो आई I T में क्या होता है, यही प्रैक्टिकल ओरिएंटेड अप्रोच है, बराबर। तो आई I T से कम नहीं है, ऐसा मैं बोलता हूँ, ठीक है। तो आगे बात करते हैं हम यहाँ पर प्लेसमेंट रिपोर्ट देखते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं तो कंप्यूटर के placement enrol to T P O seventy six enrolment हुए थे, उसमें से प्लेसमेंट हुए फोर्टी फोर, बराबर। और एवरेज पैकेज देखते हैं हम यहाँ पर eight lakh, ten lakh, eight lakh, nine lakh, nine lakh, मतलब टेन लाख के आसपास, दस लाख के आसपास एवरेज पैकेज है यहाँ पर, बराबर। ओके, तो आगे बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर के बारे में इस कॉलेज के।
तो लेटेस्ट फीस स्ट्रक्चर है दो हज़ार बाईस तेईस का। अभी आप जब एडमिशन लोगे तो यही फीस स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। तो डेवलपमेंट फीस यार यहाँ पर ज़्यादा होता है, जो ऑटोनोमस कॉलेजेस होते हैं ना वहाँ पर डेवलपमेंट फीस ज़्यादा होता है, इसलिए यार कैटेगरी में भी ज़्यादा फीस बन जाता है। देखिए यहाँ पर ओपन के लिए एट्टी फाइव थाउजेंड है और एस सी एस टी के लिए four thousand seven hundred, O B C के लिए forty four thousand, O B C E B C जिनको वो कैटेगरी में आती है डेढ़ लाख से आठ लाख तो उनके लिए सत्तर हज़ार, और जो डेढ़ लाख से कम है उनके लिए फोर्टी फोर। तो Jammu Kashmir candidates thirty eight, E W S seventy eight, T F W S seventy, उसके बाद ये P M S S four seven, आप वीडियो पॉज करके देख लेना, ठीक है। और ये हो गया। अब ये लैटरल एंट्री मतलब डायरेक्ट सेकंड ईयर वालों की बात करते हैं तो तो उनका भी फीस स्ट्रक्चर सिमिलर ही दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो अब देखते हैं हॉस्टल तो है अवेलेबल, हमने ऐसा देखा है वहाँ पर। हॉस्टल के बारे में फीस स्ट्रक्चर देखते हैं, हॉस्टल एडमिशन क्या होगा अभी इस साल। तो यहाँ पर टोटल अगर हम बात करते हैं गर्ल्स हॉस्टल की तो यहाँ पर टोटल बाईस हज़ार बोला है उन्होंने एक साल का, ठीक है, ओके। और मेस के लिए payment for mess charges for girls and to be paid mess contract directly on monthly approximately rupees ninety eight. अच्छा, तो मेस के लिए ninety eight rupees per day approximately होगा ऐसा उन्होंने बोल रहे हैं, तो आप मंथली कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। बॉयज़ हॉस्टल का बात करते हैं तो ट्वेंटी टू उतना ही फीस है वहाँ पर। और एक हॉस्टल है बॉयज़ का, वहाँ पे फोर्टी थ्री, यहाँ पे गर्ल्स ई ब्लॉक में सिक्सटी फोर थाउजेंड। तो ये हॉस्टल अलग अलग है, उसका अलग अलग फीस स्ट्रक्चर है, ओके। तो हम बात करते हैं अब इम्पोर्टेंट यहाँ का कट ऑफ। तो देखिए यहाँ पर आप सामने देख सकते हो सिविल इंजीनियरिंग, जहाँ पर कई कॉलेजेस में सिविल इंजीनियरिंग में एडमिशन ही नहीं हो रहे हैं, वहाँ पर इस कॉलेज में सिविल का कट ऑफ नाइन्टी परसेंट है, नाइन्टी सिक्स परसेंटाइल है, और कैटेगरी में भी उतना ही है नाइन्टी सिक्स। देखिए हर एक कैटेगरी का नाइन्टी सिक्स नाइन्टी सेवन, बराबर। तो आगे बात करते हैं तो कंप्यूटर का कितना होगा, देखिए नाइन, मैंने ये पॉइंट के आगे भी लिखा है इस पर्टिकुलर, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता था ninety nine point ninety nine three ऐसा कुछ तो था, तो हंड्रेड परसेंट आप पकड़ के चलो कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए, तो आप इससे पता चल, पता लगा सकते हो कि कितना क्रेज़ है बच्चों का इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। हंड्रेड परसेंटाइल कट ऑफ लगता है। और कैटेगरी में भी देख सकते हो आप नाइन्टी सिक्स परसेंटाइल, मतलब पहले स्टूडेंट सी ओ ई पी और कुछ स्टूडेंट पहले V J T I, बाद में C O E P, C O E P V J T I, ये महा महाराष्ट्र के टॉप टू पहले देखते हैं, बराबर। उसके बाद कुछ और ऑटोनोमस है उनको भी देखा जाता है, ठीक है। तो इसलिए इतना कट ऑफ लगता है। तो जो hundred percentile ninety nine percentile होते हैं वो सब C O E P, V J T I ऐसे कॉलेजेस में आते हैं। I T का भी देखिए ninety nine point eight percent, और वो देखिए कैटेगरीज में भी I T का cut off ninety nine percentile ही है।
सबका। और टी एफ डब्ल्यू एस में हंड्रेड परसेंटाइल, ओके। तो इलेक्ट्रिकल का भी नाइन्टी नाइन परसेंटाइल हर एक हर एक कोर्स का। उसके बाद ए एन टी सी का नाइन्टी नाइन परसेंट, मतलब कुछ देखने की बात ही नहीं है। वो देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स का भी उतना ही है, मैकेनिकल का ninety eight percentile, production ninety six percentile, textile ninety four percentile. मतलब इससे आप समझ सकते हो, पहले ये कॉलेज देखा जाता है, ये नहीं मिला तो बाकी कॉलेज। मतलब सी ओ ई पी और V J T I top two में रहेंगे जिनका हंड्रेड परसेंट आसपास स्कोर है, बराबर। तो बहुत कम ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको इस कॉलेज में एडमिट, क्योंकि सिक्सटी सिक्सटी इंटेक है यार, महाराष्ट्र में कितने स्टूडेंट्स को मिलने वाला है कॉलेज वैसे भी, ठीक है। लेकिन जिनको नहीं मिलने वाले उनको इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकते हो बहुत सारी जगह पे। और इन्फॉर्मेशन अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और share करते रहना है वीडियो। मैं लाइक क्यों बोलता हूँ आपको, अगर आप वीडियो को लाइक करते हो तो यूट्यूब एल्गोरिदम इस वीडियो को प्रमोट करता है, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो subscribe कर लेना। तो रुकते हैं यहाँ पर, मिलते हैं एक और ऐसी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।